दग्दिवारत से कॉंगर्स विधाय चुनी की देटी कर्मा को आज विधान सभा में स्वपत दिलाई गई अध्याच विधान सभाद्या से चरंदास महंत ने उन्हें स्वपत दिलाई है मुख्यमंती भूपिस महिं समय तो उनके मध्यमंचल के सब्स और विधायन भी दौरान मौझूद रहे विधान सभा के विशेश सब्स में भाग लेने के लिए एक दिन पहले देटी कर्मा को दिलाई गई अशीश ची देवती कर्मा को शपत दिलाई दी गई है और अब जिस तरह से विधान सभा में देखा जाए तो कॉंग्रेस के संख्याबल में और जादा इजाफा देखे बिल्कूल संख्याबल में दाफा हुआ है कॉंग्रेस इस्टेट या पिस्टेनाइन सेटो के साथ कॉंग्रेस का दलपल अप्ता दन के बीटा नजर आएगा दंतेवारा उग चुनाओं में एक तरीके से मुकाबला बीज़ेपी और कॉंग्रेस के बीच हुआ थो कॉंग्रेस में बीज़ेपी की जीटीवी सीट को छीना है अधर थारा के चुनाओं के बारान यहां से बीज़ेपी के बीवा मंदावी ने जीट ड़्च किया था लेकिन फुलोग सभा चुनाओं के दौरान इक नक्सल घटा इमें उनकी मृती हो गई थी और बाई-एलेक्शन कराया गया था भीमा मंदावी की मौत के बाद अब इ बीज़ेपी कर्मा को चपात दिलाया है विदान सभा अध्यक्ट ट्र टरंडा समाहन तने और अभी स्वराज एक्षव से बातीत करने के दौरान देवती कर्मा ने अतनी खाफनेकताओं को भी बताया वो ने कहा कि महेंदर कर्मा अधा जोस अपना दंतेवाडा के विकास क पिछली सरकार ने किया है यह तमाम आरोध भी लगाया है उन्होंने क्योंकि अब अंग्रेस की सरकार है तो ऐसे में देवती कर्मा यह उम्मीद करती है कि दंतेवाडा विकास की प्राफनिक्ता में सरकार की पहली गड़ी साबित होगा इसके लाबा भीमा मंडावी की मौत के बाद जिस तरिके से दंतेवाडा का सियासी समिकन बदला है लेकिनल कॉंग्रेस के पक्त में पैसला आया और अब चित्रपूट में जिस तरिके के बाई-एलेक्शन होना है उसे लेकर कॉंग्रेस दंखम भगा रही है मुख्यमंत्री गुपेश वगेल ने अभी थोई भी फाइदा मिला है और हमेरे से जीत हाफिल हुई है लेकिन अब चित्रपूट में जो बाई-एलेक्शन होना है इसे एक तरिके का वाकवर कॉंग्रेस मान कर रही है क्योंकि 2018 के चुनाओ की बात करें 2013 के निजान साथ के बात करें वहाँ पर बीज़पी के मात की जिगा कॉंग्रेस के उमिद्वार जीत दर्ज करते रहे हैं जो है वो इस नौ में कहीं न कहीं पर पहले ही जा चुकिया आला कि जरूर जो बड़े नेता है उनके बयानों में यह जिक्र बार बार सुनने को मिलता है कि दंतेवारा का चुना भले बीज़पी हार गई हो लेकिन जितकूट पीज़पी ज़रूर जीतेगी लेकिन बात होगी तो ऐसे में देखना होगा कि कौन सी पौलिटिकल पार्टी दमखम लगाती है बिल्कूर आशी जी क्योंकि अगर चितकूट विधान सभाव उप्चनाव के अगभाईल एक्शन के हम बात कर ही रहे हैं तो अगर कैंडिडेट सेम होता तो एंटी इंकमवेंसी का अभी मामना समझ में आता लेकिन इस मरत बाता तो कैंडिडेट भी चेंज हो गया है कौंगरेस के अलियास बहुत ज़्यादा नुक्सान देशिती नहीं है क्योंकि चितकूट में 2013-2018 के में दान सभाचनाव में दिपक बैज लगता जीता करते रहे और लोग सभाचनाव ज करें तो कॉमरेस अपनी शाखों को कमजोर करना नहीं चाहेगी तो कि कॉमरेस की जो अभी भी नहीं है 15 साल से नहीं था विकास नहीं हुआ वो विकास आज फुल पुलिया है रोड है आपका गाओं का जो शाष्टा है शिक्षक है उनके लिए गाओं तक को हम पहुंच जागरूग जनता ने जिन उमीदों जिन आसाओं के साथ कांगर्स पार्टी के प्रत्यासी को आजाधी के बाद एतिहासिक वोटों से विजय दिलाई है इस जीत में सबसे ज्यादा स्रे जाता है दंतेवाड़ा छेतर की जागरूग जनता को मानी भुपेज बगिल साथ की नेत्रितों में जो आट मेहने की सरकार हैं उनकी योजनाए हैं उनके नीतिया हैं उनको वहां की जनता ने मुहर लगा दिया और कांगर्स पार्टी के जो सिद्धामत है सब को लेके चल लेका उसमें हम काम करेंगे